Hello my dear friend, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। देखिए, कल मैंने nifty के लिए आपसे कहा था जब ये सपोर्ट टूटे, जब ये सपोर्ट टूटे मार्केट में तभी आप पुट की तरफ देखें। आप देख सकते हैं मार्केट नीचे गैप डाउन ओपन हुआ है, तो आप ये भी जानते हैं, देख सकते हैं कि देखिए यहाँ पे एक हरी कैंडल उठी है, ओके, और यहाँ पे बैठा है, यहाँ पे कौन बैठा है, बायर। तो आप बताइए कि अगर एक हरी कैंडल उठेगी तो क्या अपना ये जो बायर हैं ये अपना एस एल दे देंगे? इसीलिए इन्हें ट्रैप करने के लिए मार्केट को एक बार पुट की मूवमेंट दिखानी चाहिए, या यहाँ पे इसने कंसोलिडेट जैसे किया तो इसे थोड़ी बहुत रेड कैंडल्स दिखानी चाहिए, ओके। और जो मैंने आपको यहाँ पे बड़े टाइम फ्रेम पे बताया था कुछ दिन, एक दो दिन पहले, ये जो लेवल आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे एस एल है मार्केट में इस लेवल पे, तो आज भी मार्केट में इसी लेवल से सपोर्ट लिया है। यहाँ पे ये पर्पल जोन डला हुआ है, मार्केट नीचे आया मगर इसमें और नीचे नहीं आया। और इस पे इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कोई डोजी वगैरह होती है तो आप उस पर देख सकते हैं कि डोजी अगर ऊपर की तरफ कटे तो आप ये ऊपर की तरफ चलेंगे। ऐसे पॉइंट ऑफ टाइम पे मार्केट ज़रूर से ज़रूर कोई डिसाइसिव डोजी या डिसीजन कैंडल वगैरह बनाता है। मगर मैं आपको सिर्फ ये बताना चाह रही हूँ कि ये जो गिरा है, गैप डाउन होके जो नीचे गिरा है, इसने यहीं से इसी लेवल से सपोर्ट लिया, ओके। और आज आप इसमें इंट्राडे के लिए किस तरीके से देख सकते थे ये आपको बताने जा रही हूँ। देखिए फिलहाल जो ये nifty चल रहा है, अभी बज रहे हैं बारह पचपन, तो आपको इसमें ये लेवल दिखाई दे रहा होगा। देखिए यहाँ पे ये लेवल दिखाई दे रहा होगा, तो मार्केट को इस लेवल से रिजेक्शन ज़रूर से ज़रूर लेनी चाहिए। आप देख सकते हैं जहाँ पे कर्सर है मेरा। और इस बात की पुष्टि आप कैसे कर सकते हैं, ये आप इस तरीके से भी कर सकते हैं कि देखिए यहाँ पे क्या बना रखी है मार्केट ने, डिसीजन रिजेक्शन कैंडल बना रखी है। तो ऑब्वियसली रिजेक्शन कैंडल्स अपने आप में एक टॉप बताता है मार्केट का, तो ये वाली बात है। और देखिए ये क्या है, ये एक डब्लू बन रहा है मार्केट में और ये डब्लू मिडल है, ओके। अगर कंसोलिडेशन मार्केट करेगा तो डब्लू मिडल के ऊपर करना चाहिए इसे। और अगर आप इसमें कॉल साइड देख रहे हैं तो फिर जब ये अच्छी तरीके से इसका टॉप काटे, ये जो रिजेक्शन कैंडल है, ये जो रिजेक्शन कैंडल है इसका टॉप जब ये काटे तभी आप इसमें कॉल साइड की तरफ देखें, ओके। तो आज इसमें ट्रेड किस तरीके से लेनी चाहिए थी इसमें banknifty में, ये आपको बताने जा रही हूँ। nifty से आपको ये पता चला, nifty ने ये बताया कि हाँ, देखिए banknifty ने हमें ये बताया कि मार्केट अगर गिर रहा है तो उसे कहाँ तक गिरना चाहिए, ये हमें banknifty ने बताया, ओके। और ट्रेड भी आप इसमें ले सकते थे। मगर nifty में आपको एक चीज़ बताने जा रही हूँ, थोड़ा सा आपको चीज़ समझ में आएगी अच्छी तरीके से और बढ़िया लगेगा आपको ये कॉन्सेप्ट कि आप किस तरीके से इसी चार्ट के ऊपर, केवल इसी चार्ट पे, अगर आपको ऊपर नीचे के असल भी नहीं समझ में आ रहे हैं तो आप कैसे किस तरीके से देखें। और देखिए मैंने आपसे एक बात ये भी कही थी कि देखिए ये कितनी अच्छी डायरेक्ट मूवमेंट है, यहाँ पे असल ख़त्म है। प्रेडिक्शन वीडियो में ये भी एक डायरेक्ट मूव है, यहाँ पे भी असल नहीं है मार्केट में, और नीचे भी एक डायरेक्ट मूव है, इसलिए यहाँ पे भी असल नहीं है मार्केट में। तो मार्केट क्या कर रहा है इस समय, ये जो लेवल है इस लेवल से सपोर्ट ले रहा है।
तो मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट इस समय इस लेवल से सपोर्ट ले रहा है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो मैंने ये बताया था आपको कि देखिए नीचे तो खाई है, ठीक है, नीचे तो खाई है, नीचे जाके करेगा क्या। तो इसमें ये वाली बात है कि इसे कंसोलिडेट करना चाहिए, इसे एस एल क्रिएट करने चाहिए जिधर की भी मूवमेंट करनी है। क्यों? क्योंकि ऊपर भी एस एल नहीं है और नीचे भी एस एल नहीं है। चार्ट को थोड़ा कंसोलिडेट करना चाहिए, थोड़े बहुत हायर लोज हायर लोज बनाने चाहिए। जब वो ये करेगा तब किसी रीजन का ब्रे, ब्रेकआउट देगा या फिर उसने जो भी चार्ट पैटर्न बना रखा होगा। रिस्क रिवॉर्ड को मैनेज करते हुए आज इसमें किस तरीके से ट्रेड ली जा सकती थी आपको वो बताने जा रही हूँ। इटसेल्फ आप चार्ट को देखेंगे तो भी आपको समझ में आ जाएगा। ये नहीं है कि आपको अगर मतलब एस एल नहीं पता चल रहे है ऊपर नीचे कहाँ एस एल है, क्या होगा क्या नहीं होगा, अगर आपको ये बात नहीं पता चल रही है तो आप इसमें कैसे देख सकते हैं। देखिए ये तो आप देख ही पा रहे हैं ना, banknifty से भी देख पा रहे हैं कि हाँ भाई इसने ये जो सपोर्ट है ये तोड़ दिया, गैप डाउन ओपन है। तो इसका मतलब हमारे पास इसमें क्या है, हमारे पास इसमें ऑप्शन है कि हम पुट भी ले सकते हैं, हमें कॉल का ही नहीं सोचना। ये बताया था मैंने आपको वीडियो में। इस इसमें nifty की मदद से भी देखिए आप देख सकते हैं कि ये क्या है, यहाँ पे नीचे की तरफ ओपन हुआ है, तो इसका मतलब इसने यहाँ पे जो ये मार्केट सपोर्ट ले रहा था उसे तोड़ दिया है। तो आप इसमें पुट के बारे में भी सोच सकते हैं, आप इसमें कॉल के बारे में नहीं सोच सकते। आप इस बात के लिए क्लियर हैं। मगर अभी चार्ट कर क्या रहा है, देखिए ये क्या है, ये है पुराने दिन का प्राइस, ये पुराने दिन का प्राइस है, ओके। तो आप इसमें क्या कर सकते, ये तो आपको कंफर्म है जैसा मैंने अभी बताया आप <coughs> बताया आपको ऊपर एस एल नहीं है और नीचे एस एल नहीं है, तो मार्केट should consolidate, ये मैंने आपको बताया था, ठीक है। अब आप इस चार्ट को देखने की थोड़ा सा कोशिश कीजिए कि यहाँ पे क्या चल रहा है, यहाँ पे क्या चल रहा है थोड़ा सा देखने की कोशिश कीजिए। देखिए इस प्राइस में क्या, ये यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे इसने ये की कैंडल बनाई, ठीक है, अपनी विक ऊपर उठा ली, यहाँ पे यहाँ तक इसने विक ऊपर उठा ली, ओके। अब फिर इस लेवल पे आपको ये जो लेवल आप देख पा रहे हैं, ये लेवल, इस पे क्या हो रहा है, आपको क्या दिखाई दे रहा है। देखिए एक तो ये रिजेक्शन कैंडल दिख रही है, इतनी अच्छी बनी हुई रेड वाली। उसके बाद आप देखिए ये हरी कैंडल आई, फिर हरी कैंडल आई, फिर हरी कैंडल आई, यानी कि इस लेवल पे आपको अच्छी खासी बाइंग दिखाई दे रही है कि मार्केट में इस लेवल पे अच्छी खासी बाइंग हो रही है, ठीक है। तो आपको अगर इसमें रिजेक्शन कैंडल दिखाई दे रही है, ये है कैंडल्स की यूटिलिटी, कैंडल्स का होना और कैंडल्स के होने से किस तरीके से मार्केट की ट्रैपिंग को पकड़ा जाएगा ये समझना, ओके, ये वो चीज़ें होती हैं। तो आज जो ट्रेड चलेगी वो इस डोजी पे ही आप ले सकते हैं, बजाय इसके कि आप ये कटे तब लें, ये कटे तब लें, नहीं। आज आपके लिए ये डोजी ही डिसाइडिंग फैक्टर है। क्यों है ये बताने जा रही हूँ आपको। देखिए यहाँ पे एक रिजेक्शन कैंडल बनी है, ओके, तो इसका मतलब it itself defines a top, और इसने क्या किया, यहीं से रिजेक्शन लिया है, मतलब प्रीवियस चार्ट से रिजेक्शन लिया है, ठीक है, ये चीज़ आप देख पा रहे हैं।
तो अब इसमें क्या हो रहा है कि ये है, और यहाँ पे देखिए ये पुराने दिन से ये पर्पल जोन भी दिखाई दे रहा है, तो ये क्या है, ये टॉप डिफाइन हो रहा है मार्केट का। तो आपको ये पता है, और इसने ऐसे जगह पे यानी कि रिजेक्शन पे, रेजिस्टेंस पे, सॉरी रेजिस्टेंस पे क्या बना दी, रेजिस्टेंस पे इसने बना दी डोजी, ये जो हैमर कैंडल बना दी, सॉरी ये रेड वाली रेजिस्टेंस पे इसने बना दी ये हैमर कैंडल, ठीक है। तो अगर ये कैंडल नीचे की तरफ अच्छी तरीके से कटती है, इसका लो कटता है, तो क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए आप खुद बताइए। ये एक अच्छी जगह बनी हुई है, कैंडल्स की यूटिलिटी तब है जब वो एक अच्छी जगह बनी हो, तो ये एक अच्छी जगह बनी है, इसकी यूटिलिटी इसलिए है। तो अगर ये नीचे की तरफ इसका लो कटेगा तो क्या होना चाहिए, जब इस लेवल से इतनी ज़्यादा बाइंग आई है, तो अगर इस लेवल पे किसी ने बाइंग करी है तो उसके एसएल्स कहाँ पे होंगे, देखिए यहीं पे तो होंगे उसके एसएल, इसी स्विंग पे तो होंगे उसके एसएल, ओके। और आप ये भी समझ रहे हैं कि भाई नीचे तो खाई है तो यहाँ तो जाना नहीं है, तो आप इसमें ये सोचें कि आप इसमें मतलब ये ना देखें कि मैं यहाँ तक के टारगेट बुक कर लूँ, आपको इसमें कम से कम इस लेवल तक के टारगेट मिलने चाहिए जो कि आपको मिले हैं। फिर यहाँ पे इसने टाइम पास स्टार्ट कर दिया, ठीक है। और आपको ये भी पता है, मतलब मैं ये इसलिए ये बताना चाह रही हूँ आपको कि इस लेवल से बहुत ज़्यादा बाइंग आई है मार्केट में, यहाँ पे बायर बैठाया है मार्केट ने, और इन बायर्स के असल कहाँ पे होंगे, इस लेवल पे होंगे, इस कैंडल के लो पे होंगे। तो इसीलिए अगर मार्केट इस डोजी को काट के या इस हैमर को काट के नीचे आ रहा है तो वो कहाँ तक के टारगेट आपको देगा, आप इससे टारगेट डिसाइड करना सीखिए, यहाँ तक आएगा, ओके, यहाँ तक आएगा। इसीलिए आपको ये वन मोमेंट वन गो दिखाई दे रहा है, वन मोमेंट दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब आप ये समझ रहे हैं कि देखिए मार्केट कर रहा है टाइम पास, नीचे है खाई, नीचे असल है नहीं। तो अगर आपको इसमें जैसे ये देखिए, ये जो रेड डोजी है ये अच्छी डोजी बनी है, ठीक है, ये अच्छी डोजी बनी है। तो ऐसे में आपको अब क्या है, जैसे यहाँ पे इस डोजी ने काम, मतलब यहाँ पे इस, जैसे यहाँ पे इस कैंडल ने काम किया था, ऐसे ही यहाँ पे इस लेवल पे यहाँ पे कोई ना कोई डोजी काम करेगी। तो अगर आप ये लाल डोजी भी लगा लें और इसका टॉप कटता आपको दिखाई दे, तो बस आप समझ जाएं कि बायर को कब लालच देगा मार्केट, बायर को लालच तब देगा मार्केट जब मार्केट कम से कम आज का रेजिस्टेंस लेवल निकालेगा, क्योंकि मार्केट में बार बार इस लेवल पे सेलर बैठ रहा है, यहाँ पे आया फिर सेलर बैठा, यहाँ पे आया फिर सेलर बैठा, that means यहाँ पे सेलर के एसएल हैं, that means यहाँ पे सेलर के एसएल है, ठीक है। तो मार्केट को जब तक मार्केट जो है इस लेवल का ब्रेकआउट नहीं देगा, ये इस पर्पल लाइन का ब्रेकआउट नहीं देगा, तब तक क्या होगा, मार्केट में बायर नहीं आएगा। तो अगर मार्केट को ऊपर की तरफ जाना है तो ये जो रिट्रेसमेंट आ रहे हैं ना, आपको इनसे घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पे सेलर के एस एल लेने के लिए जाता हुआ मार्केट ज़रूर से ज़रूर दिखाई देगा, ये मैं आपसे कहना चाह रही हूँ, ठीक है। और देखिए अभी मैंने आपको बताया ये एक डायरेक्ट मूवमेंट है, तो यहाँ पे यहाँ पे एस एल नहीं है, तो मार्केट इस तरीके से नहीं चला जाएगा। जैसे कि आप मार्केट में देख रहे हैं कि मार्केट करेक्शंस के साथ चल रहा है, इसी तरीके से चलेगा। अभी मैंने इस वीडियो के चलते चलते आपको बताया यहाँ पे एक रिजेक्शन कैंडल है, that means you will feel a reversal, ठीक है। कुछ ना कुछ यहाँ पे करेक्शन वगैरह दिखना चाहिए आपको। और इस तरीके से आप चार्ट को समझें, मतलब इस चार्ट को देख के ही पता चल रहा है और दूसरे इंडेक्स की मदद से ये पता चल रहा है कि हाँ भैया टारगेट आपको यहाँ तक के मिलने चाहिए। अगर ये नीचे गिर रहा है तो यहाँ पे आ, ये जो banknifty है, banknifty को देख के यहाँ पे ये पता चल रहा है कि बस हमें इस पर्पल जोन तक के ही टारगेट मिलने चाहिए। फिर इसने भी यहाँ पे ये डोजी का काम शुरू कर दिया और फिर ये ऊपर चलने लगा। ओके, तो इस तरीके से देखिए आप थोड़ा सा चार्ट को कि टारगेट दूसरे इंडेक्स से पता हो रहा है, मगर चार्ट जो है आपको जो भी चार्ट समझ में आ रहा हो उस हिसाब से काम कीजिए। मैंने हमेशा आपसे यही कहा है कि चार्ट कहाँ खुलता है ये सबसे बड़ा, मार्केट कहाँ ओपन होता है ये सबसे बड़ी बात होती है। इसीलिए जैसा कि मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ, सपोर्ट को खुद ही तोड़ के बैठ गया मार्केट, तो क्या करेगा मार्केट, एक बार पुट वालों को लालच देके। यही मैंने आपसे कल के वीडियो में भी कहा था। तो आशा है आप समझ रहे होंगे चीज़ों को। और अब आपको पता है असल की स्थिति ब्रॉड लेवल पे क्या है क्या नहीं है। और मैंने चार घंटे के टाइम फ्रेम पे जो वीडियो बनाया था अभी दो दिन पहले, nifty will fall, nifty में फॉल वाला, उसके हिसाब से हमारा प्राइस एक्शन बिल्कुल उसी हिसाब से चल रहा है। ओके, तो थोड़ा सा चीज़ों को समझने की कोशिश करें और करेक्शंस को आप तभी झेल पाएंगे जब आप डीपली मार्केट को समझेंगे। देखिए अगर आपको तीस मिनट पे ये चार्ट दिखाऊं, तीस मिनट पे आपको किस तरीके की कैंडल्स दिखाई दे रही हैं, जैसे ये डायरेक्ट मूवमेंट दिख रही है, ऐसे ही ये डायरेक्ट मूवमेंट दिख रही है इसका जो आज बन रहा है, इसका मतलब यहाँ पे असल ख़त्म करता जा रहा है मार्केट, यानी कि ये ऐसे मूवमेंट नहीं दे देगा। आप इस बात को समझ रहे होंगे। अगर ये करेगा तो यहाँ पे कुछ ना कुछ काम करेगा, उसके बाद ही नीचे आ सकता है। ये चीज़ें भी आप जान पा रहे होंगे। इससे जस्ट ये है और क्या कॉन्सेप्ट है, छोटा सा कॉन्सेप्ट है जो मैंने आपको बताया कि डायरेक्ट मूव का मतलब क्या है कि वहाँ पे असल नहीं है, बस वही कॉन्सेप्ट है। और ज़्यादा आपको रिस्क रिवॉर्ड मैनेज करना हो, जब आपको यहाँ रिजेक्शन के कैंडल दिखाई देगी, एक बार को प्रॉफिट बुक कर लीजिए अपना कि हाँ भाई अब मार्केट रिट्रेसमेंट ले सकता है। और अगर आपको जब ये ऊपर जाता दिखाई दे आप तब ले लीजिए, वरना थोड़ा रिट्रेसमेंट का वेट कीजिए। पुट में मार्केट जाता है तो उसको सिनेरियो को देखिए कि भाई लोअर लोज कब बनाता है, उस सिनेरियो से देखिए या कोई और प्राइस एक्शन से देखिए। तो हर टाइम फ्रेम को एक तो थोड़ा सा बदल बदल के देखने की कोशिश कीजिए और बड़े टाइम फ्रेम पे एस एल को पहचानने की कोशिश कीजिए। तो यही था मेरा वीडियो। अगर अच्छा लगा हो, समझ में आया हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं वीडियो पे। चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को, और अगर हमसे सीखना चाहते हैं तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है टेलीग्राम का, टेलीग्राम पे मेरा लिंक है, मुझसे कांटेक्ट करके मेरे कोर्स की क्लास वन और क्लास टू ले सकते हैं आप, जिससे कि आपको एस एल की स्थिति का बहुत अच्छी तरह जानकारी हो जाएगी मार्केट में। तो इसी आशा के साथ आपसे विदा लेती हूँ। Thank you very much. Like, comment, subscribe. Thank you very much.